lauki ki sabzi को हेल्दी होने के साथ साथ स्वादिष्ट बनाने की भी हमारी पूरी कोशिश रहती है। उसके चक्कर में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, बहुत सारे मसाले, क्रीम, मलाई या फिर बेसन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं बहुत ही स्वादिष्ट बनाने के लिए। लेकिन आज हम आपके साथ लौकी की जो सब्ज़ी शेयर करने वाले हैं वो बिना किसी मिर्च मसाले के, बिना किसी क्रीम और बेसन के हम बनाएंगे सिंपल तरीके से और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट। Hello friends, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ रीना और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लौकी की बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी। आप अगर लौकी को इस तरीके से बनाएंगे तो यकीनन आपके बच्चे भी बहुत खुश होकर खाएंगे, बहुत ज़्यादा पसंद आती है लौकी की सब्ज़ी। चलिए टाइम वेस्ट नहीं, चलते हैं किचन में, दिखाते हैं आपको कि लौकी की टेस्टी सब्ज़ी हमें कैसे बनानी है।
तो आइए शुरू करते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट सी lauki ki sabzi आप कैसे बना सकते हैं। जी हाँ, सिंपल से घर में जो मसाले हैं उन्हीं के साथ बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी लौकी की। इसके लिए हमने यहाँ पर एक लौकी ली है जिसको हम अच्छे से छील लेंगे, इसके ऊपर का कवर निकाल लेंगे, साथ में ही डंठल भी कट कर देंगे। अब हमें करना क्या है, लौकी अच्छे से छिल चुकी है तो लौकी को हम काट लेते हैं चार पीसेस में लंबे लंबे, क्योंकि हमें इन्हें रफली मोटा मोटा कट करना है पीसेस में। तो यहाँ पे हम लौकी को कट करने के बाद ही अच्छे से धोने वाले हैं। तो पहले सभी चीज़ों को हम काट लेंगे। तो लौकी को भी हम अच्छे से, जैसे भी आप शेप साइज़ में काटना चाहते हैं उस तरीके का आप लौकी काट लीजिए। अगर आप इस तरीके से काटते हैं तो लौकी जल्दी बन के, जल्दी गल के तैयार हो जाती है। यहाँ पर लौकी कट चुकी है तो इसके बाद मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ आलू, कच्चा आलू। तो मैं यहाँ पे मैं दो आलू का यूज़ करूँगी और इन्हें भी हम यहाँ पर कट कर देंगे। आप चाहें तो एक आलू से भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। आलू इस सब्ज़ी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी क्यों है। तो लौकी के साथ यहाँ पे हमने दो आलू ऐड कर दिए हैं। साथ में हम इसके अंदर डाल देंगे एक प्याज। तो मैंने थोड़ा मोटे साइज़ का प्याज लिया है, बड़े साइज़ का, और इसको भी हम रफली रफली इसके साथ ही एक साथ ही हम सभी चीज़ों को काटना है। एक ही बाउल में लौकी, एक ही उसी बाउल के अंदर आलू और उसी बाउल के अंदर हमें प्याज कट करनी है। और यकीन मानिएगा ये lauki ki sabzi बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनके तैयार होती है। आप एक बार इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे हमने प्याज कट करने के बाद मैं ले रही हूँ चार मिर्च हरी, और हरी मिर्च वाली ज़्यादा तीखी नहीं है लेकिन टेस्ट जो है बहुत अच्छा कर देगी, इसलिए मैं चार मिर्च ले रही हूँ। ये जो सब्ज़ी है थोड़ी सी चटपटी बनाएं तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी, नहीं तो आप मिर्च की मात्रा कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सभी मिर्चों को कट कर ले रही हूँ, रफली चॉप करना है हमें बस। और इसे भी हमें उसी बाउल में कट करना है जिसमें हमने बाकी सब्जियाँ काटी हुई हैं। बस सब्जियाँ कट चुकी हैं तो उन्हें धो के अच्छे से पानी निकाल देंगे उनका। और दूसरी तरफ यहाँ पर हम रख लेते हैं कढ़ाई।
जिसमें हम डाल देंगे दो चम्मच तेल। सरसों का तेल हमने यहाँ पे यूज़ किया है और एक चौथाई चम्मच हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं जीरा। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक बाउल में दही। ये गाढ़ा दही है और लगभग आधा बाउल मैंने यहाँ पर दही लिया है। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैं रेडीमेड पेस्ट जो है वो यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो घर में पीस के भी अदरक लहसुन का पेस्ट बनाकर इसमें यूज़ कर सकते हैं। साथ में हम डाल देंगे हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, लाल मिर्च तीखी वाली स्वाद के अनुसार, और साथ में धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच। इन सभी मसालों को हम मिक्स कर देंगे दही के साथ। अच्छे से मिक्स कर देना है दही के साथ। और अब इसके बाद इस मिक्सचर को हम डालेंगे डायरेक्ट तेल के अंदर। तो थोड़ा संभाल के डालिएगा क्योंकि एकदम तेल तेज़ गर्म है तो छींटे देता है। इसके बाद जैसे ही तेल थोड़ा शांत हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, तो वो कुछ इस तरीके से होगा और हमें उसके बाद इसको कंटिन्यू चलाना है। चलाना इसलिए क्योंकि हमने इसमें ऐड करी है दही, और दही आप जब भी किसी चीज़ में ऐड करते हैं तो उसको लगातार चलाना होता है, नहीं तो दही फटने का चांस होता है। अब मैंने इसके ऊपर डाला है कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि सब्जी का कलर टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। यकीन मानिएगा आप यकीन इस सब्जी को बनने और खाने के बाद ये यकीन नहीं कर पाएंगे कि इस रेसिपी को आपने इतने सिंपल तरीके से घर में बनाया है। तो यहाँ पे देखिए ये जो दही अच्छे से पक चुकी है, इसमें उबाल आ चुका है, कलर अच्छे से आ चुका है, दही के ऊपर सारा जितना भी तेल था वो भी ऊपर अच्छे से आ चुका है। तो ये हमारा जो मिक्सचर है बिल्कुल तैयार है तेल का। अब इसमें हम डाल देंगे सब्जी, जो हमने सारी सब्जी एक साथ कट की है और धो के उन्हें रखा है। सभी सब्जियों को एक साथ ही इसके अंदर डालना है और इसका जो टेस्ट आएगा वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब बारी आती है आलू की। तो हमने इसमें आलू क्यों डाले हैं, साथ में हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि जो मिर्च मसाले जो दही के अंदर डले हैं वो सब सब्जी में अच्छे से लग जाए। अब इस सब्जी में जो आलू है ना, lauki जो होती है, जब भी आप नमक डाल के lauki को बनाते हैं तो वो पानी छोड़ना शुरू कर देती है और उसकी जो lauki में एक अलग सा जो, क्योंकि आजकल लौकियाँ जो है केमिकल वाली आ रही हैं तो पकने के बाद उतना अच्छा स्वाद नहीं देती हैं और थोड़ा पानी ज़्यादा छोड़ देती हैं। तो अगर आप एक भी आलू डालते हैं उससे आपकी सब्जी का जो स्वाद है बहुत अच्छा हो जाएगा, पानी उसके अंदर आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा और सब्जी में ये भी नहीं बता पाएगा कोई कि इसमें आलू डला हुआ है। फिर आपको इसे ढक देना है और ढक के इसको आपको पकाना है लगभग दो से तीन मिनट। और उसके बाद ढक्कन हटा के फिर से आप एक बार चला लीजिए, इसे अलट पलट लीजिए जिससे कि सब्जी नीचे लग ना जाए, कहीं जल ना जाए। और उसके बाद आप फिर से ढक के रख दीजिए अंदाज़न जितना आपको लगे कि सब्जी कच्ची है। यहाँ पे और तीन मिनट ढकने के बाद मैंने इसे चेक करा है तो यहाँ पे सब्जी बिल्कुल अच्छे से परफेक्टली डन हो चुकी है। देखिए नीचे अच्छे से चलाते रहिएगा। और इसके बाद हमने यहाँ पे देखिए सब्जी को थोड़ा सा मैश करने की कोशिश की है, जिससे कि जो आलू और lauki हैं वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, अच्छे से मैश होके एकदम गाढ़े हो जाएं। तो यहाँ पे जो सब्जी बिल्कुल अच्छे से परफेक्टली पक चुकी है, गल चुकी है अच्छे से, आलू भी और lauki भी, क्योंकि आजकल lauki भी पकने में बहुत समय लेते हैं। तो गैस की फ्लेम बंद करके इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला डाला है इसके ऊपर, और साथ में डाल देंगे हरा धनिया।
अब इन सभी चीज़ों को हम फिर से मिक्स कर देते हैं सब्ज़ी के साथ और सब्ज़ी में से बहुत ही अच्छी खुशबू आनी शुरू हो जाती है जब आप उसके अंदर गरम मसाला और हरा धनिया डालते हैं। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमने कोई बेसन वगैरह, किसी मलाई क्रीम वगैरह को कोई यूज़ नहीं करा है, लेकिन अगर आप जब इस सब्ज़ी को खाएंगे तो आप यकीन नहीं कर पाएंगे कि इतनी टेस्टी सब्ज़ी भी बन सकती है इतने सिंपल तरीके से। आइए तो सर्व करते हैं इस सब्ज़ी को। लौकी की स्वादिष्ट टेस्टी सी सब्ज़ी जो कि झटपट बन के तैयार होती है, बहुत ही कम मसालों के साथ, कम मेहनत के साथ, सिंपल तरीके से, लेकिन बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट। तो आपको ये लौकी की टेस्टी सिंपल इजी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपको वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। फिर मिलते हैं एक और नई टेस्टी सी रेसिपी के साथ, तब तक साथ में इसमें बेल आइकन है साइड में, तो आप उसको भी क्लिक करना नहीं भूलिए, उसे दबाना नहीं भूलिए, जिससे कि हम जो भी रेसिपी बना सकें वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप सभी रेसिपीज़ को एंजॉय कर सकें। हमने अपने चैनल पे बहुत ही टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ बनाई हुई हैं, आप उन्हें भी जाके चेक कर सकते हैं। और लौकी की अगर इतनी सिंपल टेस्टी रेसिपी आपने आज से पहले कभी खाई है तो आप ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत ही ईजी, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट लौकी की हेल्दी रेसिपी। तो फिर मिलते हैं एक और नई टेस्टी सी वीडियो में आप सबके साथ, तब तक के लिए बाय बाय।